फाइलो टेक्जी फाइलो means leaf and texies means arrangement the mode or fashion of arrangement of mature leaves on stem and interpronces is called फाइलो टेक्जी फाइलो टेक्जी का मतलब है कि लीफ जो stem पर arrange है वो किस pattern में, किस style में arrange है कौन से fashion या mode में arrange है और इसका function यह है कि to avoid overcrowding और shading मतलब कि हर एक leaf को easily sunlight पहुंच सके ताकि और crowding of leaf ना हो stem पर तो इसलिए मुख्तलिफ लीफ ने अपनी arrangement या फाइलो टेक्जी की होती है तो अब इसकी classification या types है classification is based on number of leaves at each node कि node से leaf arise होते हैं तो अब एक node से कितने leaf arise हुए है अगर एक leaf arise हुआ है या दो leaf arise हुए है किस pattern में है तो इस base पर इसकी classification है फर्स टाइप है alternate file o taxi या alternate arrangement leaf at each node one leaf at each node for example ये nodes हैं और हर एक node से एक leaf arise हुआ है एक leaf यहाँ पर दूसरा इस दूसरे side पर पिर यहाँ पर और पिर दूसरे side पर means कि they alternate with each other change होते रहते हैं for example sunflower, china rose, mustard and mango plants में हम ये देख सकते हैं दूसरा type है opposite means कि two leaves at each node हर एक node पर दो दो leaf हैं अब इसमें पिर दो types है superimposed and decusate superimposed means कि nodes हैं इन में दो दो leaf arise होए हैं अगर दोनों एक दुसरे के आमने सामने हो opposite तो इसको superimposed कहते हैं मतलब ये leaf है इसके उपर above leaf बिलकुल इसके सामने है इस तरह ये leaf है इसके उपर above leaf बिलकुल इसके सामने हैं तो for example eugenia jambolena जामन में हम ये देख सकते हैं और दूसरा है decusate decusate means कि leaf are present at right angle to the next leaf for example first ये दो leaf हैं ये दोनों आमने सामने हैं एक नोट पर दो ही leaf हैं लेकिन इसके उपर जो है अब ये यहां पर दोबारा इस तरह सेम नहीं है बलके ये इस तरह perpendicular है तो इस किसम को decusate कहते हैं फिर इसके बाद तरड जो pattern है वो दो बारा इस तरह leaf हैं और जिसके बाद जो बारी होगी तो वो इस तरह right angle to each other होगी मतलब जिगजग पेशन बनाते हैं पैटरन बनाते हैं फार एक्जेमपल ये फिर्स्ट इस तरह leaf है तो इसके बाद जो है वो इस तरह दोनों है पिर दोनों लीफ इस तरह और दोनों इस तरह तो इस किसम के पैटरन को decusate कहते हैं कि एक ही नोट पर दो-दो leaf हैं लेकिन सा कासिमम तुलसी केलोट्रोपस प्रोसेरा या मिंट में हम देख सकते हैं तर्ड टाइप है वर्ल्ड और वर्सिलेट मैनी लीफ एक नोट्स मेंस कि ये नोट्स है इस नोट्स पर अगर दो से ज्यादा लीफ एक ही जगह पर एराइज हुए हो फार एक्जामपल अलस्टोनि नेरियम या ओलियंडर प्लांट्स में हम देख सकते हैं ये नोट है और इस नोट्से दो से ज्यादा लीफ एराइज हुए है ये नोट्से ज्यादा लीफ तो इसको वर्ल्ड या वर्सिलेट कहते हैं वर्सिलेट मुस्ली हम तब कहेंगे जब तीन से ज्यादा या पांच स ज्यादा लीफ यहां पर एराइज हुए हो तो उसको वर्सिलेट आरेंजमेंट कहता है